हाई फ्रेंड्स फेर्यास किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे कुरकुरी बेंडी इसे बनाने के लिए हमें चाहिए पाउसर बेंडी लाल मिर्च पॉडर नमक चाट मसाला और तेल फ्राइ करने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम इसका टॉप और एंड काट देंगे और इसे बीच में से दो भाग कर देंगे और इसे बारी बारी काट लेंगे इसे लंबी-लंबी काटें देखिए इस तरह हमें सारे बेंडियों को काटना है इसे बारिक-बारिक काट देंगे अगर बेंडी बड़ी हो तो उसे दो भाग में कर देंगे इस तरह हमने बेंडी काट ली है तो चलिए फ्राइ करते हैं सबसे पहले एक पैन गरम करेंगे और उसमें तेल दालेंगे यहां मैंने जादा तेल लिया है क्योंकि हमें डी फ्राइ करना है जैसे ही ओईल गरम होने लगे हम एक बेंडी दाल के इसमें पहले चेक कर लेंगे देखिए ओईल हो गया है अब हम बेंडी दाना शुरू करेंगे बेंडी को हाथ से मसल के दाली ताकि यह अलग अलग होकर अच्छे से प्राइ हो जाए अब अब इसे मिक्स कर दीजी ताकि ओईल में अच्छे से स्प्रेट हो जाए हमें अभी हम इसको हाई फ्लेम पर बना रहे हैं देखी बीच बीच में से चलाते रहे अब हम फ्लेम को लो कर देंगे देखी गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो गई है इसे गोल्डन ब्राउन ही करें जादा ब्राउन ना करें अब हम फ्लेम बन कर देंगे और इसे कल्ची की मदद से एक प्लेट में निकाल लेंगे हैं स्पून ना यूज करें कल्ची यूज करें ताकि ओल अच्छी से निकल जाए कि अप्लेगे जाए अप्लेगे और शुरू है है जाए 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 कि अव्लेगे देखिए क्रिस्पी हो गई है अब हम इस पर मसाले स्प्रिंग करेंगे सबसे पहले मैंने नमक स्प्रिंग किया है यह मैंने हाथ से स्प्रिंग कर रही हूं और इसे हलके हाथों से मिक्स कर ले अब हम इसमें लाल मुच पॉडर एड करेंगे लाल मुच पॉडर मैंने यहां हाफ टीस्पून लिया है और इसे भी अच्छी से मिक्स कर ले अब चाट मसाला दालेंगे अब इसे अच्छी से मिक्स कर लेंगे चाट मसाला भी मैंने हाफ टीस पुल लिया है देखिए तैयार है हमारी कुरकुरी भेंडी इसे सबजी या दाल के साथ परोसी है अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज यसे लाइक और सब्सक्राइब कीजिए झाल झाल झाल